Hello Friends, मैं हूं Shruti and welcome back to my kitchen. आज मैं आपके लिए ये सुपर सिंपल और डिलीशियस Paan Ice cream की रेसिपी लेके आई हूँ। ये Paan Ice cream बनाना बहुत ही आसान है, बस आपको कुछ ही चीज़ें चाहिए। मेनली इसका ingredient होगा क्रीम और Condensed Milk, और बस फ्लेवर देने के लिए हम इसमें रेडीमेड paan का इस्तेमाल करेंगे। जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है, इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ही क्रीमी है, क्योंकि इसमें हम Condensed Milk यूज़ करेंगे जो एक रिच टेक्सचर देगा हमारे icecream को। तो चलिए हम ये सुपर सिंपल और डिलीशियस Paan Ice cream बनाना शुरू करते हैं। बट उसके पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe करें। तो चलिए हम ये प्रोसेस शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे दो paan लिए हैं, ये रेडीमेड paan है। ये paan मैं मार्केट से paan वाले से बनवा के लेके आई हूँ। ध्यान रखिए, आप जो paan बनवाए paan वाले से, उसे आप बोलिए कि आप मसाला वाला paan बना के दें मुझे, इसमें सुपारी बिल्कुल ना डलवाएं और जितना हो सके मसालेदार paan बनवाएं। तो मैंने यहाँ पे ये दो मसाला paan लिया है, मीठा paan और मसाला paan। अब इन दोनों को हम एक मिक्सर जार में डाल देंगे और उसके साथ मैं यहाँ पे वन फोर्थ कप रूम टेम्परेचर दूध डाल रही हूँ और इसका हम एक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। ध्यान रखें, सुपारी आपको बिल्कुल नहीं डलवाना है। ये देखिए, हमारा जो paan का मसाला था वो बिल्कुल मिक्सी में पीस करके चटनी सा बन गया है, हमें बिल्कुल ऐसा ही चाहिए। तो इसे हम साइड में रख देंगे और अब मैं एक बड़ा बोल ले रही हूँ और इसमें मैं एक कप चिल्ड व्हिपिंग क्रीम डाल रही हूँ। ध्यान रखें, आपका जो क्रीम है वो बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। और ये मैंने अमूल का व्हिपिंग क्रीम यानी कि अमूल का जो रेड वाला पैकेट आता है वो वाला यूज़ कर रही हूँ मैं। अब इसे हम एक बीटर की मदद से तब तक बीट करेंगे जब तक कि हमें इसमें सॉफ्ट पीक्स ना दिखने लगे। आप देख सकते हैं हमारा ये जो क्रीम है वो काफ़ी सॉफ्ट पीक्स पे आ गया है। और अब हम इसमें आधा कप Condensed Milk डालेंगे। ध्यान रखें, आप यहाँ पे Condensed Milk भी ठंडा ही यूज़ करें। यहाँ पे अब इन दोनों चीज़ों को हम बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। आप देखेंगे कि ये थोड़ा वॉल्यूम में बढ़ जाएगा क्योंकि क्रीम अब विप और होगा, इसीलिए मैंने आपको पहले बताया था कि सॉफ्ट पीक्स तक ही हमें विप करना है। तो जब हमारा Condensed Milk बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो जाए फिर हम इसमें ये paan का पेस्ट डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये सारा paan का पेस्ट डाल दिया है और अब हम इसे बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बीच-बीच में आप स्पैचुला की मदद से इसके साइड्स छुड़ा के मिक्स करें ताकि साइड्स पे कुछ भी ऐसे स्टिक होके ना रह जाए। यहाँ पे हमारा जो paan का पेस्ट है वो बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट हो गया है पूरे मिक्सचर में।
अब आप चाहे तो इसे ऐसे ही जमा सकते हैं। मैं यहाँ पे इसमें थोड़ा सा ग्रीन कलर डाल रही हूँ, थोड़ा ग्रीन कलर क्योंकि हम Paan Ice cream बना रहे हैं तो थोड़ा उसमें ग्रीन कलर का टिंज आने के लिए मैं यहाँ पे ग्रीन कलर यूज़ कर रही हूँ। और साथ ही मैं यहाँ पे कुछ बूंदे पान एसेंस का यूज़ किया है मैंने। अगर आपको पान एसेंस ना मिले मार्केट में तो आप चाहे तो यहाँ पे वनीला एसेंस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे पाउडर ग्रीन कलर का यूज़ किया है, आप चाहे तो लिक्विड ग्रीन कलर या फिर आप कम्प्लीटली स्किप भी कर सकते हैं। ये दोनों चीज़ें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि पान में ऑलरेडी बहुत फ्लेवर होता है तो वो आपके icecream को बहुत अच्छा फ्लेवर देगा। तो बस हमारा ये मिक्सचर बिल्कुल रेडी है। ये देखिए काफ़ी थिक लग रहा है और आप देख सकते हैं एक कप क्रीम से हमने इतना मिक्सचर बना के तैयार कर लिया। अब हम इस मिक्सचर को एक फ्रीज़र सेफ कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। मैं यहाँ पे इस कंटेनर में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ और फिर इसके ऊपर मैं कुछ चेरीज़ यूज़ कर रही हूँ गार्निश करने के लिए। आप चाहे तो यहाँ पे टूटी फ्रूटी या फिर ड्राई फ्रूट्स कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये चेरीज़ हमारे icecream को काफ़ी अच्छा एक क्रंच देगा। तो बस हमारा ये कंटेनर बिल्कुल रेडी है फ्रीज़र में जाने के लिए। इसे आप एक फॉइल पेपर से रैप करके या फिर किसी एयर टाइट ढक्कन से ढक्कन लगाकर इसे 12 घंटे के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए छोड़ दीजिए। 12 घंटे बाद मैंने इसे निकाल लिया है। आइए मैं आपको दिखाती हूँ इसका टेक्सचर। ये देखिए हमारा जो icecream है वो बहुत ही अच्छा सेट हुआ है और जो चेरीज़ हमने डाले थे वो बिल्कुल भी नीचे सिंक नहीं हुए हैं। तो चलिए स्कूप करते हैं। ये देखिए इसका टेक्सचर कितना क्रीमी है, क्योंकि हमने अमूल का व्हिपिंग क्रीम यूज़ किया है और Condensed Milk यूज़ किया है, जिसकी वजह से हमारे icecream में बहुत ही अच्छा क्रीमीनेस है। तो देखा ना आपने, ये Paan Ice cream बनाना कितना सिंपल है। बस कुछ ही बातों का ध्यान रखना है आपको कि आप जो पान मार्केट से लेके आए उसमें सुपारी नहीं होनी चाहिए और यहाँ पे आप अमूल व्हिपिंग क्रीम और Condensed Milk का ही इस्तेमाल करें, तब आपको भी बिल्कुल ऐसा ही रिज़ल्ट मिलेगा। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को एक लाइक दीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन भी क्लिक करें ताकि मैं जब भी अपलोड करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आए। मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you so much for watching.